Hi everyone, welcome back to infinitylectures। तो आज के इस वीडियो में हम Indian Coast Guard की न्यू वैकेंसी के बारे में बात करने वाले हैं। यहाँ पे ग्रेजुएशन वाले अप्लाई कर सकते हैं। सो कंप्लीट डिटेल के लिए वीडियो को एंड तक देखिएगा और ऐसे ही वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर सकते हैं ताकि आपको टाइम पे नोटिफिकेशन मिलती रहे जॉब वैकेंसीज़ की। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। और सबसे पहले मैं आपको बता दूं, Assistant Commandant की जो वैकेंसी आई है ये अलग-अलग ब्रांचेस में है, जैसे जनरल ड्यूटी, टेक्निकल, मैकेनिकल में या फिर इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स में, ठीक है। और हर एक पोस्ट के लिए, हर एक ब्रांच के लिए कौन अप्लाई कर सकता है उसके बारे में बात करते हैं। पर उससे पहले मैं आपको बता दूं, ये ग्रुप ए गैजेटेड ऑफिसर की वैकेंसी है जिसका पे लेवल काफ़ी अच्छा होता है, सैलरी काफ़ी अच्छी मिलती है। तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना है इस वेबसाइट पर जाके। और हम बात करते हैं इसके एज बार और एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में। तो इंडियन सिटीजन्स अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे सबसे पहला ब्रांच है जनरल ड्यूटी। Assistant Commandant में जनरल ड्यूटी पोस्ट के लिए twenty one to twenty five years आपकी एज लिमिट रहेगी। यहाँ पे सभी ब्रांच के लिए सेम एज लिमिट है। सो इक्कीस से पच्चीस साल के बीच में अगर आपकी एज आती है, जिसके लिए आप एक जुलाई दो हज़ार चौबीस ये जो डेट दी गई इसके अकॉर्डिंग आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि आप इक्कीस से आ, कम ना हो और पच्चीस से ज़्यादा ना हो, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे बॉन्ड डेट भी दी गई है, ये दोनों ही डेट्स इंक्लूसिव है। इसके अलावा यहाँ पे पाँच साल का रिलैक्सेशन मिल जाएगा पर्सोनल सर्विंग को जो Indian Coast Guard में है या फिर कोई इसके इक्विवेलेंट पर्सोनल है इन आर्मी, नेवी और एयरफोर्स, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ मेल अप्लाई कर सकते हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए, आपने डिग्री कोर्स किया है और मिनिमम सिक्सटी परसेंटेज है, आप एलिजिबल है। ट्वेल्थ तक यानी कि इंटरमीडिएट तक आपका मैथ्स और फिजिक्स होना कंपलसरी है और मैथ्स एंड फिजिक्स का जो एग्रीगेट मार्क्स है वो मिनिमम फिफ्टी फाइव परसेंट रिक्वायर्ड है। यहाँ पे परसेंटेज का मैं एक चीज़ आपको बता देती हूँ, राउंड ऑफ करके कोई भी यहाँ पे एलिजिबल नहीं होंगे। जितना आपका परसेंटेज आया है एग्जैक्ट परसेंटेज आपको फॉर्म फिल करते टाइम फिल करनी है। लेट सपोज अगर आपके fifty nine point nine percentage आए हैं डिग्री में तो उतने ही परसेंटेज होंगे, that means आप एलिजिबल नहीं है। तो सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा होनी चाहिए। सिमिलरली अगर आपके ट्वेल्थ में मैथ्स एंड फिजिक्स का एग्रीगेट भी फिफ्टी फोर पॉइंट नाइन आया है तब भी आप एलिजिबल नहीं है, ठीक है। उसके बाद दूसरा ब्रांच है टेक्निकल मैकेनिकल, इसमें भी सेम एज लिमिट रहेगी, मेल अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ पे इंजीनियरिंग डिग्री चाहिए, ठीक। थर्ड ब्रांच है इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स में, तो इसके लिए सेम एज लिमिट रहेगी, मेल अप्लाई कर सकते हैं एंड अगेन आपको इंजीनियरिंग डिग्री ही चाहिए। सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करते हैं तो यहाँ पे वेरियस स्टेजेस है, स्टेज वन टू स्टेज फिफ्थ तक हर एक स्टेज आपको क्लियर करना है यहाँ पे रिक्रूटमेंट के लिए कंपलसरी है। सो स्टेज वन की बात करते हैं जिसमें आपका सी जी सी ए टी यानी कि यहाँ पे एक रिटन एग्जामिनेशन होगा, M C Q based exams conduct होंगे, जिसके लिए जो सेंटर है वो ऑल ओवर इंडिया में कहीं भी जा सकता है। तो आपको पांच प्रेफरेंस देने होंगे जो भी नियरेस्ट वन होगा, ठीक है। तो ये जो टेस्ट कंडक्ट होगा इस टेस्ट में हंड्रेड मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। हर एक क्वेश्चन फोर मार्क कैरी करेगा और एक मार्क आपकी यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग रहेगी, ठीक है। तो दो घंटे मिलेंगे आपको और हर एक सेक्शन में ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। English, reasoning and numerical ability, general science and mathematical aptitude and general knowledge, ठीक है। ये चार सेक्शंस है और ये टेस्ट आपका सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश में कंडक्ट होगा, ठीक है। हिंदी का ऑप्शन नहीं है, आपका सिर्फ इंग्लिश में ये टेस्ट होने वाला है। तो अगर कोई हिंदी मीडियम से बिलोंग करता है या हिंदी में एग्ज़ाम देना चाहता है तो वो इस वीडियो को यहीं पे स्किप कर सकते हैं, क्योंकि ये पोस्ट आपके लिए फिर नहीं रहेगी। देन उसके बाद अगर स्टेज वन आप क्वालिफाई करते हैं दैट मीन्स एक मेरिट लिस्ट कंडक्ट किया जाएगा। uh, अगर आप उस मेरिट लिस्ट में स्टैंड करते हैं देन आप स्टेज टू के लिए अपीयर होते हैं। लेकिन कुछ नोट्स है, स्टेज टू में अपीयर होने से पहले आपका वेरिफिकेशन किया जाएगा। जैसे स्टेज वन में वेरिफिकेशन होता है, फ़ोटो कैप्चर होगा और बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन होगा। जो स्टेज वन में आपकी बायोमेट्रिक रिकॉर्ड है वो स्टेज टू में मैच होनी चाहिए। अगर वो रिकॉर्डेड बायोमेट्रिक मैच नहीं होता है स्टेज टू में तो फिर मैनुअल वेरिफिकेशन किया जाएगा। उसके बाद आप पीएसपी यानी कि स्टेज टू के लिए अपीयर हो सकते हैं। अब इस बोर्ड में यानी कि इस स्टेज में भी अगेन आपका एक एग्ज़ाम कंडक्ट होगा, जिसके लिए नोएडा, मुंबई, गोवा, चेन्नई एंड कोलकाता, ये कुछ सेंटर्स है। इनमें से कोई एक सेंटर आपको चूज़ करना है। जब आप फॉर्म फिल करेंगे तभी ही आपको पीएसबी सेंटर चॉइस देना होता है। Candidates will be screened through computerized cognitive battery test and picture perception and discussion test. तो ये दो चीज़ें आपका सेम डे ही होगा और जो सी सी बी टी है वो आपका इंग्लिश में होगा। अगेन ये ऑब्जेक्टिव टाइप बेस्ड होगा। देन uh, जो आपका पी पी एंड डी टी है इसमें एक्सपेक्ट किया जाएगा कि आप इंग्लिश में ही डिस्कस करें, इंग्लिश में ही बोले, लेकिन हाँ आपके पास हिंदी का भी ऑप्शन है। अगर आप इंग्लिश में डिस्कस करते हैं तो प्रायोरिटी आपको दी जाएगी। आपको सिर्फ स्टेज टू क्वालिफाई करना है, इसमें या तो आप पास होंगे या तो फेल होंगे, ठीक है। जैसे आप पीएसपी क्लियर करते हैं उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाना है। जितने भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है वो आपको ले जाने हैं। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद ही आप स्टेज थर्ड के लिए अपीयर होते हैं। फाइनल सिलेक्शन बोर्ड की बात करते हैं जो कि स्टेज थर्ड है। जो लोग भी स्टेज थर्ड के लिए सेलेक्ट होंगे उनको मैं बता दूं ये पाँच दिन के लिए कंडक्ट होगा। एफएसबी जो है वो कोस्ट गार्ड सिलेक्शन बोर्ड में कंडक्ट होना है जो कि नोएडा में लोकेटेड है। तो पाँच दिन के लिए आपकी क्या क्या चीज़ें चेक की जाएगी वो मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पे साइकोलॉजिकल टेस्ट होगा, ग्रुप टास्क होगा और इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू में आपकी पर्सनालिटी टेस्ट होगी, ठीक है। The final selection will be conducted tentatively during July October 2024। तो सारी डेट्स मैं आपको टेंटेटिवली बता दूंगी कि फर्स्ट स्टेज, सेकंड स्टेज, सारे स्टेजेस कब कब होने हैं, ठीक है। बाकी स्टेज फोर्थ की बात करते हैं, ये मेडिकल एग्जामिनेशन यहाँ पे कंडक्ट होगा। जैसे आप स्टेज थर्ड क्लियर करते हैं।
उसके बाद आपको स्टेज फोर के लिए अपीयर होना होगा, मतलब यहाँ पे आपके मेडिकल एग्जामिनेशन होंगे। एंड इसके बाद आपके स्टेज फिफ्थ होगी। स्टेज फोर्थ को क्लियर करने के बाद आपको I N A Ezhimala में रिपोर्ट करना है फॉर ट्रेनिंग, तो उसके लिए एक प्रॉपर मेरिट लिस्ट प्रिपेयर की जाएगी और ये merit list stage one and stage third के बेसिस पे होगा, क्योंकि स्टेज सेकेंड जो है वो क्वालिफाइंग इन नेचर है और स्टेज वन में आपका रिटन एग्जामिनेशन होगा और स्टेज थर्ड जो पाँच दिन के लिए कंडक्ट होगा, वो सारी चीज़ें उसमें जितने भी मार्क्स मिलते हैं आपको उन सभी के बेसिस पे एक प्रॉपर मेरिट लिस्ट तैयार किया जाता है। ठीक है, तो selection process से रिलेटेड कोई डाउट हो तो वो आप हमें कॉमेंट कर सकते हैं। आप ऑनलाइन ही अप्लाई करेंगे। फिफ्टीन फरवरी 2024 से आपकी एप्लीकेशन शुरू होगी, ट्वेंटी एट फरवरी तक आप फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ पे लॉगिन करके सारी डिटेल्स फिल करेंगे, सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करेंगे। ठीक है, टेंटेटिव डेट यहाँ पे हर एक स्टेज के लिए दिया गया है। स्टेज वन आपको ट्वेंटी फोर अप्रैल को हो सकता है, स्टेज टू ट्वेंटी फोर मई को हो सकता है, स्टेज थर्ड जो है वो जून अगस्त में होने के चांसेस है, फोर्थ आपका जून टू नवंबर के होने के चांसेस है, देन स्टेज फिफ्थ आपका एंड ऑफ दिसंबर में हो सकता है। सो, पूरा साल आपका 2024 लग जाएगा यहाँ पे रिक्रूट होने के लिए। एंड ऐसे और भी वैकेंसीज़ के बारे में जानने के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहें। बहुत जल्द मिलते हैं डिफरेंट वैकेंसीज़ के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you so much and take care.